हेलो फ्रेंड्स, कूल क्रियेशन में आपका स्वागत है आज हम हल्वाई जैसे सफेद तिल के लड्डू बनाएंगे और आसानी से काले तिल के लड्डू कैसे त्यार करें ये भी टिप्स हम आपको शेयर करेंगे इसमें मैंने एक कटोरी सफेद तिल लिये और एक कटोरी मैंने गुड़ लिया है और मावा मैंने लिया एक छोटी कटोरी और गी सफेद तिल को मैंने लो टू मीडिय भून लिया है और ठंडे होने के लिए एक ठाली में रखती हैं और कुछ मैंने कटोरी में बचा लिया है ये मैंने मिक्सी में ठंडे होने के बाद पीस लिया है और पीसे के बाद मैंने कड़ाई में इस गुड़ को डाला है और देखिए इस तरह से गुड़ जब पूरा पिखल जाएगा तब मैंने इसमें दिलेट कर दिया हैं पीसे हुए और ये इस तरह से बाइंड कर लिया है और अब मैं इसको निकाल रही हूं और इस तरह से लड़ू गोल गोल करके मैं रख रही हूं आप उस तरह से भी लड़ू बना सकते हैं और उसके बाद आप देखिए इसमें मैंने उपर से जो बच्चे हुए कटोरी में तिल रखे थे वह मैंने इस तरह से इसमें लपेट कर तयार किये हैं यह आपके हलवाई जैसे लड़ू तयार है तिल के और अब मैंने काले तिल लिये हैं इनको मैंने भून लिया है लो टू मीडियम आज पर और यह गुड़ मैंने पिघलने के लिए रखा है देखे इस तरह से जब गुड़ को हम चेक करते हैं कि पानी में डालते ही उसके लड़ू जैसा बन जाए तो हमारा लड़ू बहुत अच्छे से बाइंड हो जाता है देखे यह थोड़ा सा ठीप ठंडा हो जाएगा तभी बाइंड होगा और मैंने घी लगा कर हाथ में और इनको बाइंड किया है और यह देखे मेरे लड़ू तयार हो गए है आसानी से थैंस पर वाचिंग स्कूल क्रियेशन